Hello everyone, very good morning to all of you. My name is Simran Kapoor और मैं आप लोगों का बहुत बहुत स्वागत करती हूँ engineers wallah चैनल पर। तो I hope सब लोग बहुत अच्छे होंगे। तो आप लोगों के लिए एक बड़ा अपडेट है, जैसा आप लोगों ने DDA JE के लिए बहुत अच्छे से हमारे साथ तैयार किया था और DDA JE का एग्जाम जैसा आप लोग जानते हैं कि 28 मार्च, 29 मार्च, 1 अप्रैल और 3 अप्रैल को आपका डिफरेंट शिफ्ट में हुआ है और बहुत से बच्चों का बहुत अच्छा रिस्पांस भी मिला कि मैम हम बहुत ज़्यादा क्वेश्चन सॉल्व करके आए हैं। तो अब फाइनल बारी है कि DDA की तरफ से जो एक नोटिफिकेशन आया है उसमें ये मेंशन है कि आज यानी कि 7 अप्रैल 10 बजे जो आपका ऑफिशियल आंसर की जो है यहाँ पर आउट हो जाएगी, ताकि अब आप लोग अपने आंसर्स मैच कर सकते हो। तो आज 10 बजे ध्यान रखना ऑफिशियल आंसर की आपकी आउट हो रही है। और साथ में क्या लिखा है, जो कैंडिडेट्स है आप लॉग इन कर सकते हो using the same user ID and password जो आपने पहले, अ, डाउनलोड जब एडमिट कार्ड किया होगा उस टाइम जो आपका यूजर नेम और आईडी होगा, तो सेम से ही आपको ओपन करना है अपना अकाउंट यहाँ पर। और साथ में क्या बोल रहे हैं, submit their objections to the question और आंसर की इफ एनी। अगर आपको लगता है जो भी DDA JE का एग्जाम में डिफरेंट शिफ्ट में जो पेपर हुआ था और डिफरेंट जो क्वेश्चंस आपको आए थे, अगर किसी क्वेश्चन में ऑब्जेक्शन करना है या किसी आंसर की में आपको ऑब्जेक्शन करना है तो वो कब से स्टार्ट है, वो सेवन्थ अप्रैल, सेवन्थ अप्रैल यानी कि आज 10 बजे से स्टार्ट हो जाएगा टू ट्वेल्थ अप्रैल 6 पी एम। तो आपको ये कुछ टाइम दिया गया है। अगर आपको किसी क्वेश्चन और किसी आंसर में कोई भी क्वेरी है तो आप यहाँ पर क्या कर सकते हैं, ऑब्जेक्शन कर सकते हैं थ्रू ऑनलाइन मोड ओनली। तो मोड जो रहने वाला है वो ऑनलाइन रहने वाला है। और बोला है जो objection after, uh, objection received after due date, मतलब 12 अप्रैल के बाद अगर कोई भी आप वो ऑब्जेक्शन उनको मिलता है through any other, uh, mode of communication shall not be entertained by DDA। तो मतलब आपको 12 अप्रैल तक का ही टाइम है कि आपको जितने भी, अ, आप लोगों ने क्वेश्चंस, मतलब आपको कई बार होता है पेपर में जब हम जाते हैं हमें कुछ क्वेश्चंस में डाउट होता है और कई बार दो आंसर्स में भी डाउट होता है कि इसका आंसर ए भी बन सकता है बी भी बन जाता है, तो आप वो आप एक बार ऑफिशियल आंसर की चेक करना। और अगर आपको फिर भी कोई डाउट आ रहा है ना, किसी क्वेश्चन में भी डाउट आ रहा है, तो आप लोग कमेंट सेक्शन में भी पूछ सकते हैं। और जो मैं ये बोलूँगी, मतलब अगर आपको कोई भी क्वेरी आ रही है ना कि मैम ये वाला क्वेश्चन ऐसा लग रहा था कि इसमें ऐसा होना चाहिए था, किसी शिफ्ट का कोई क्वेश्चन भी है, अगर आपको डाउट है कि मैं इसमें ऑब्जेक्शन करूं या नहीं, और किसी भी फैकल्टी से आप लोगों को, अ, रिक्वायर है कि अगर थोड़ा हिंट मिल जाए कि ये ऑब्जेक्शन आप सही कर रहे हो, बाई चांस कई बार कंफ्यूजन हो जाती है, तो आप इस वीडियो के कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना। आपको जिन भी क्वेश्चंस में लग रहा है थोड़ा डाउट है तो आप बिल्कुल बता सकते हो। और आपको पता है DDA JE का एग्जाम जो हुआ था इसमें Civil ब्रांच, Electrical और Mechanical तीनों ब्रांचेज एप्लीकेबल थी। तो तीनों ब्रांचेज के जो भी स्टूडेंट्स ने एग्जाम इस बार दिया है, अगर आपको कोई भी ऑब्जेक्शन करना है क्वेश्चन या आंसर की में, तो आज से वो स्टार्ट हो जाएगा। 10 बजे ऑफिशियल आंसर की आपको मिल जाएगी और उसके बाद आप वो ऑब्जेक्शन वाला जो प्रोसेस है वो स्टार्ट कर सकते हो।
तो आज का बड़ा अपडेट यही था और लास्ट में मैं यही बोलूँगी कि ऐसे ही नोटिफिकेशंस और गाइडेंस वाला वीडियो आपके लिए आता ही रहता है और जब भी कोई नोटिफिकेशन आता है तो आप तब से तैयारी करना ना शुरू कीजिए, आप लोग पहले से ही तैयार रहिए, क्योंकि जब नोटिफिकेशन आएगा उसके दो महीने में पेपर आ जाएगा और दो महीने में पूरा सिलेबस कंप्लीट करना जो होता है वो बहुत ही मुश्किल होता है। ऑब्वियस ही बात है, क्योंकि ज़्यादातर जो AE के एग्जाम्स भी आप देखोगे या फिर स्टेट JE के एग्जाम देखोगे तो उसमें अगर टेक्निकल पार्ट भी आ रहा है, नॉन टेक्निकल भी आ रहा है, तो इतना सारा सिलेबस आप वैसे भी दो महीने में सिर्फ टेक्निकल भी कवर नहीं कर सकते। तो आप एक तैयारी में जुट जाइए जिसमें आपको थोड़ा टाइम लगेगा और थोड़ा टाइम लगेगा उस बीच में जो जो एग्जाम आते हैं उनको देकर आपको एक एक्सपीरियंस मिल जाएगा कि इस तरीके के क्वेश्चंस आते हैं, जो सब्जेक्ट्स मैंने कवर कर लिया है इसमें मुझे क्या और ज़्यादा प्रैक्टिस करनी चाहिए, किस तरीके के क्वेश्चंस और लगाने चाहिए, कितनी थ्योरी और पढ़नी चाहिए। ठीक है, तो नोटिफिकेशन तो आते ही रहेंगे, आपने अपनी तैयारी को नहीं रोकना है। तो चलिए मिलते रहेंगे engineers wallah चैनल पर। Thank you everyone.